सांताकारं भुजगसेनं पदमनाबं सुरेशं विश्वाधारं गगनसद्रीशं मीगबर्णं सुभांगं लक्ष्मी कांतं कमलनैनं योगिविर्धान गम्यं बंदे विष्णू भवबायारणं सर्वलूकैकनातं आध्रणिय इस्टमित्रवंद बान्दव संपुन भक्ति मार्ग का पथिक मित्रहरू आज यहारू संग क्या है आध्यात्मिक सर्चा परिचर्चा हमी गर्ने छों। आध्यात्मिक सबा समारोमा जान चों। तो आध्यात्मिक भववायं को दर्षन तो पाया चों। तो दर्षन पाया जो समय देखे तो बड़ार आमड़े कुर हाओ। अईना आमिमा केई शंका हरू सब बने देखिए आमले संका को निबारण घर नहीं पर्ने मन्च। कथनीमा मात्रे बसे रहा आमरे काम बन देखिए न। एक समय जब राजालाई संका बायो। राजालाई राज कास को देरै चिन्ता हरू थे उत्यों, त्युत्ति कैई मन बित्र प्रस्ण उठें, द्वीटा प्रस्ण उठें, राजाको मनमा क्य प्रस्ण आये बन्देखि, भगवान ले क्ये काम गर्णुन उन्छ, औनी भगवान कहां बश्नुन उन्छ इद्वीटा प्रष्ण राजा को मनमा उठेबसի राजा लेके करने बापने देखी मंत्रीला बुला है रा मंत्रीजी मला द्वीटा प्रष्ण ले बहुत संका बनाये गोछ currently मीरू यो संका को समाधान करे दिनुपरेऊ आणि मंत्रीजी ले बननाचा राज़न अहत्त लएक कीट इस्त tradyaṁक हा corresponds मंत्रीजी पहल्य प्रस्णत केश बने देखि भगवण का बस्णुन्छा? भगवण का बस्णुन्च येस कुदा कमलाई चाइं तुम्गु चाहिएँ अनि अवरको दोसरो प्रस् Details के चाङए भगवान ले क्या काम गरना, ये दुई टवब प्रस्िन चाये मिरो मन मोंगेजिये का चान, अब ये शकर मला समाधान चाय। मेरो मन मा चानी खेली राय का चन मन मस्तिष्क मा यही तरंग चली राय को चुछ अनी मंत्री जीलाई येस्ता गहन प्रस्ण सुनीर बड़ा अस्मन जस्मा पर नगो रब मंत्री जीले पिन येवटा चानी सुच बनाई हाल नगो अब समाही लिन पर छा सबय भन्दा रायम्रगुरा मले एक अप्ता को समाहीली जुँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँ चानि बुद्धिले काम गरदाईन, छा दिन बिती सके हो, मंत्री जी एकदम चिन्तित हुनां चा भोली साथ दिन को दिन तो जबाख दिन जान पर छा, अनि ये सेरी चानि चिन्तित भाईको देखेर, मंत्री का पोत्र अले बन्दा चान, पिताजी हजुर लाइक की को चिन्त चिन्तित देख देख देखेछु, हजुर लाइक की समस्या परे बताऊनों स्मन्दागेरी, मंत्री जी लेक्षिन तर्टाल मटल गर्नु भाईको तर वास्तम मा चानि कुर्या खर्नु भाईको चानि, हेवाबु, मलाई राजाले दुईटा प्रस्ण येसरी चानि मले ती दुईटा प्रस्ण को जबाब बोली दिनु पर्नेम चो, बोली एकप्ता को समय मा मागे रायको चो रो बोली एकप्ता प्रस्ण को तेस कारणली मले राजालाई बोली दुईटा प्रस्ण को जबाब दिनु पर्नेम चो, अनि मंत्री का पुत्रले सोद्ध संती, द फिसलों दोसर प्रस्ण चाने भहागा एक काम गरुनों पर शेता कि अने मंतर का पुत्र, भुणा रिशीमुनि हरु शंगति हो तेस्ता ब्रह्म ज्यानी आत्म ज्यानी संत महात्म हरु को सानिक देमा जाने वहा को चाने ब्यगलेई संस्कार ब्यगलेई सवाप्तियो अनि मंत्री का पुत्र ले के बन्नुब बन्दे के पिता जी हजुर ले यत्ती बन्देनुस इवा प्रश्ण को जबाब तो मेरो पुत्र ले दिन जो बन्देनुस मंत्री जानबो राजदर्वारम अरको दिन प्रात्त काल उठेरा राजदर्वारम जानबो राजदर्वारम गई सके पसी राजा ले सुच्छन मंत्री जी मेरो प्रश्ण को जबाब आयो बंदा केरी मंत्री जीले मंत्रिका पुत्र ले दरभार मा बलाई, दरभार मा आई शाके पसी मंत्रिका पुत्र ले नमस्कार गर चना आई भाधन गर चना राजा ले राजाने, भाव मेरो प्रस्ण को जवाब दिना आएको बंदे हजूर हजूर को प्रस्ण सुन्न पाये मोरे जवाब दिने छुछुँुुुुुुुुुुु तब राजा शिमासन मा बजदसंद्र तल चायने मंत्रिका पुत्र लाई राकिनच ये मंत्रिका पुत्र ले राजां हजुर्प प्रशन सुन्न पाउं एति भनी सके बशे राजाले एर भावो मेरो पहले प्रशन केच बने देखी भगवान का बशनुम चा ठीक ज़ा महराज अब हजुर ले मलाई चाने यह उटा कुचवरमा दूद मगाय देन उस्स मंत्रीका पुट्रले दूद मगे दर्बाःव बितर बाटां दूद आयो दूद आई शकेन पशी मंत्रीका पुट्रले ते कचवरमा इसजरी हातराखेर खोजन धाले आत राखे डाखे रा खोजे को देखे राजाले सुत्द्द Lang内, बाबु तुमने एश माँ की खोज दई छौँ और मंत्रीका पुत्रले जबाब देने जना महाराज मे एश मा घिव खजी राइको छो मेले तने दूद मा घिव उंचे वन्ने सुनिको छो तरह यो दूद चाई मैं ले खोजी रहे कुछी बेटेगो चाई न अनि राजाले मंत्रिका पुत्र लाहे बन्नुँँछ ये बाबु ये सेरी चानी दूद में हातले खोजे रहे घिव का बेटींच गिव लाहे प्राप्त गर्ने हो बने देखीता दूद लाहे जमाउनुपर्च मन्थान गर्नुपर्च अनि तेस्पशी मन्थान गरी शकी पशी मात्रे बल्ले घिव प्राप्त आउन्छ मंत्रिका पुत्र बड़ु पर्शन न भाहे रबन्दशन राजन यही मैले उत्तरबु अप्यक्षा गरे गो थी अजोल्य अत्यांत सही कुर्या बन्दवायो यह दूद मा घिव ता सर्वत्र ब्यापक शा युग दूद मा घिव ब्यापक हुँदा हमुदै पनी तर चैने हामिले घिव एसे रिखोजेर पाउन शकी न यहको लागी निस्चित कर्म गर्न पर्नेमंच अनि मात्रे हामिले घिव प्राप्त गर्न शकीन छो तियसरी ने भगवान कान बश्नमन चा बन्दध की हिमाल पहाड तराई यो सारा जगत चराचर विष्च ब्रमाणनमा भगवान कड़कर मा ब्यापक बहर बश्नम बश्नम बाईप चा यह दूद मा घिव ब्यापक गरूपले चा ठीक तैक प्रकार ले सारा जगत चराचर मा यो सारा ब्रमाननमा चाई इस्वर ले बास गरन भगवाई पचछ ब्राप्त गरन गवाई यह सरी आम लेचा ने दूद लिए तताएर जमाएर नमंतन गरेर मात्रे निकालन सकीं चा तियसे गरी हमिले पने यो मानभ शरीर रूपी च वल अब राजा लाई वली के ता चित्त बुजिए। अब ठीक से यहटा प्रश्ण को उत्तर वेता मला चित्त बुजायवाव। अब मेरो दोसर प्रश्ण को पने जबाब देने परे। अनि मंत्री का पुत्र ले बन्दशन। राजान हजर को दोसर प्रश्ण की उता बन्दखेरी। अनि भगवान ले क्यों काम गर्णा चाता। भगवान को कामी सहीना बिन्दखेरी। अमले भगवान भगवान मने रखीना पुजा गर्णा पर यदी काम चा बिन्दखेरी। अनि मंत्री का पुत्र ले बन्दशन। यह महराज, हजर को यत्रो ठुलो राज दरवार को मर्यादा यही हो तो महराज बन्दखेरी। राज ले ठीक चा बाओ, महले चानी यह बर्यादा लाइ महले मिलाउचू, तरव मेरो प्रश्ण को जबाफ दिन्दखेर। अनि राज ले क्या गरे बने देखी। आपु तल गएर को मंत्री का पुत्रा बशे का ऴते। आप भशे को सिंबहाशन मांत्री का पुत्रा बशे का थे। अब चाहिं मलाई मेरो प्रष्ण को जबाः चाहियो अब भगवान ले भगवान ले चाहिं कीर काम गरनुँच तला मलाई मेरो प्रष्ण को जबाः चाहियो बन्दाखेरी मंत्रि का पुत्र ले बन्दाचन राजन भगवाणली यही काम गर्नुआँछ तला बस्न माथी पठायदिनुँँछ माथी बस्न लाई तला पठायदिनुच भार्खर समे अजर माथी बस्न बाईको थी, मैं तला बस से को थी कहां मेरा भाग मों राजैं मातिया हुश्या खोशू थाल भाइकोittä हुश्या भाजैं, आ हो भाग मेरा जे राज्यराच भाग गश्या थेंग। मुझय भाग उसरा गटेके हुश्या को कोई परदान मंत्रिको कुर्शीमा बसेक होला, कोई मंत्रिको कुर्शीमा बसेका होलान, ठोला हाकिम, बड़े-बड़े हाकिम भायर बसेका होलान, तर ये दी हमीले रामरो कर्म गरियो भने देखी, तत्यों कुर्शीमा बसी राखना पाहिं छो, रामरो कारे घरुण जल सम् बने देखी अनि तेस पसे की बंचा बने देखे हैमिले छोड़नु परने मन्चा यो तिविदी बने देखी राखे के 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 कुरा हो जानी राज़ा लहीं चित्त बुज़्यों यह सेरी आजा यो लोगडाउन को अवस्तामा हजुर हमें घर भित्राई बस्नु पर्णु इस्तिती आई कुछ वास्तामें इसको अरकोपनी संक्यत कियो बने देखी तिमीले इस्चुर प्राप्ती गर्णु परदाच यह मनुष्य चोला पाई सके पसी प्राप्तगर्ण को लागिती मी चाएं गहर वित्र पस्नु गहर वित्र बस्न गलेको कियो बियन देखी यज़ मेनम सरेर ब जो भित्र चानि भगवान को बास्त dif č ये वित्र पसे और ये वित्र फोलएरा मातरे इस्च्वरलाई प्राप्तगर्न शकिंच आम्रा महान रिशीमनी हरुले इस्च्वरलाई प्राप्त गरने महान साधना बताय कसन येदी हमले त्यों साधना लाई जानन शकें भूजन शकें मने देखिए अबस्च पिनी हमले इस्च्वरलाई प्राप्त गरने छो तेही कारुले चाने संता हरुले बन्नुवायो कस्तुरी को बासनाम उचा अनि जती बेला उसले चाने सोच कर्म इत्यादे गर्दशा त्यती बेला नाभी खुल्दश रा बासनाम उदशा तरत्यू मिर्गलाई था अउचा जंगल जंगल मा हिमाल पहाड परभत मा दोड़ी रायकोंच यो खुछ बाता आयो पुर्भ बात पस्चिम बाता आयो कि उत्तर बाता आयो वंदव उचाने खोजी गरी रायकोंच तर उसला यो ज्यान होदे ना मेरे नाभी मा कस्तुरी को बासनाच बने रा ज्यान होदे ना तीसरी ने आईसे घट घट ब्रह्म हे दुनिया जानत नाए यसी गरी परम्पिता परमात्मा ह हरेक मानापको हरेक इंसानको गट-गट मा ब्रियाज बान होदे नाच तर चाने दुनिया ले जाने ना त्यो प्रप्र साधना प्राप्ता नभाय सम्मा ठीक प्रकार को साधना प्राप्ता नभाय सम्मा रा साच्चो समय को साच्चो संत महापुरुषलाई प्राप्ता आपने घट वित्र भायर अपनी वहां को बोद भाय ने ज्यान भाय न वहां को दर्शन पाउन शके न आत्मा को शाक्ष्यातकार करना सके न तुल्सी द्यास महराजडली बननाच अंगाड़ी लाणाद एशी जिन तुल्सी या संसार को मयोव भयोवमत्य विन्दे सारा जसलेपनी आत्मा को सक्षात्कार गरेना इस्वर को दिदार गर न सकेने बने देखिए तियो चैनि उसलाइ इस्वर लाइ एर ने चुन तेस्वर नेत्र हो फुलो परेकोचा बादल लागेकोचा रा समय को संत महापुरुषको शानिदी मात्यो बादल लाइ अटाम न सक्किया वने देखिए आमिले चैनि इस्वर लाइ पराप्त गरना सकीँछा देराई टाडा गानों परदैना जसरी आमिले चैनि अईले को यो समय ले चैनि घरवित्र बसन पठायकोचा त्यसे गरी हजर हमी यो घरवित्र मानव शरीर रुपी घरवित्र पनी पसन शिकों अंतरमुखी बन शिको अंतरमुखी बुपी बन शिकों पानुखी बन शिक को यहृल को जीपन मा पनी यत्र dalमानव को पाउन बन शिको जीपन मा आत्मा को शाक्षगार गरने कि शुर लाइ परकद गरने ए तो महा आननद को धाम लाइ पराप्त गरिए अपनों जीबन लाइ धन्ने र महान बेड़ दो लातने बच्छा करती अजला इमया हुष और बिदान लिन्या उन्मति चान्च वर्यों तसुट